भारतीय प्रजातंत्र पॉडकास्ट श्रृंखला भाग तीन में आपका हार्दिक अभिनंदन है। हमने इस श्रृंखला की सभी कड़ियों के माध्यम से भारतीय संवैधानिक व्यवस्था के बारे में जानकारी साधारण भाषा में आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। हमारी ऑडियो कंटेंट प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए आपके द्वारा अब तक पढ़े गए कंटेंट का रिवीजन भी हो सकते हैं। अगर ऐसा है तो यह हमारे लिए प्रसन्नता का विषय है। मेरा सबसे अनुग्रह है कि भारत के संविधान से संबंधित जानकारी सबको होना चाहिए। इसके लिए आपको भी संविधान संबंधित विषयों पर केंद्रित सामग्री पढ़ना या सुना अवश्य चाहिए। भारत संघ की प्रजातांत्रिक व्यवस्था संसदीय व्यवस्था से चलती है। संविधान में किए गए प्रावधान के अनुसार भारतीय संसद तीन बिंदुओं मिलकर पूरी होती है। प्रथम स्थान पर भारत के महामहिम राष्ट्रपति जी हैं, दूसरे स्थान पर उच्च सदन अर्थात राज्यसभा तथा तीसरे स्थान पर निचला सदन जिसे हम लोकसभा कहते हैं। अर्थात भारतीय संसद माननीय राष्ट्रपति जी, राज्यसभा एवं लोकसभा से मिलकर ही पूर्ण आकार लेती है। पिछले एपिसोड में हमने लोकसभा निर्वाचन प्रक्रिया का संक्षिप्त विवरण आपसे साझा किया था। आशा है आप लाभान्वित हुए होंगे। श्रोताओं, इस पॉडकास्ट में हम राज्यसभा के संबंध में भारतीय संविधान की व्यवस्थाओं की जानकारी साझा कर रहे हैं। संवैधानिक व्यवस्था अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल छह वर्ष का होता है, जबकि निम्न सदन अर्थात लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 80 में इसका व्यापक मार्गदर्शन किया गया है। धारा 80 के उपबंध तीन और चार को संविधान से विलोपित किया गया है। उपबंध तीन और चार क्रमश पैंतीसवें संशोधन वर्ष 1974 और छत्तीसवें संशोधन वर्ष 1975 में किया गया था। श्रोताओं, अब तक हुए संविधान संशोधनों पर हम पृथक से पाठ्य सामग्री तैयार कर रहे हैं। राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 250 है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 80 में व्यवस्था दी गई है कि भारत के महामहिम राष्ट्रपति जी द्वारा साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के क्षेत्र में प्रसिद्ध एवं प्रतिष्ठित व्यक्तियों को नामांकित किया जाता है, जिनकी संख्या अधिकतम 12 हो सकती है। संवैधानिक व्यवस्था के अनुसार राज्यसभा अर्थात उच्च सदन के सदस्यों का चुनाव विधान सभाओं के सदस्यों द्वारा किया जाता है। उपरोक्त अनुसार कल 250 सीटों में से मनोनीत सांसदों के बाद शेष 238 सीटों के लिए सदस्यों का चुनाव अप्रत्यक्ष मतदान प्रक्रिया से किया जाता है। इस प्रक्रिया में एकल संक्रमणीय मतदान प्रणाली से होता है।
से अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के अनुसार राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा किया जाता है। मित्रों, संसदीय प्रणाली में राज्यसभा के लिए सदस्य के चुनाव के लिए सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थी को दस हजार रुपये की अवधान राशि जमा करनी होती है, जबकि आरक्षित संवर्ग के अभ्यर्थियों के लिए यह सीमा पाँच हजार रुपये है। अभ्यर्थी के रूप में पर्चा दाखिल करने का अधिकार व्यक्ति को उनके प्रस्तावक प्रतिनिधि को दिया गया है। पूर्व के पॉडकास्ट सहित इस पॉडकास्ट में हमने भारतीय प्रजातंत्र में संसदीय व्यवस्था के संबंध में जाना। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या भारत की जनसंख्या के सापेक्ष लोकसभा में 543 तथा राज्यसभा में 250 प्रतिनिधि की संख्या स्थायी रूप से सुनिश्चित कर दी गई है। नहीं, ऐसा नहीं है। भारत के संविधान में भारतीय संसदीय व्यवस्था में जनगणना के उपरांत सदस्य संख्या में परिवर्तन का प्रावधान संविधान में पूर्व से ही किया जा चुका है। संविधान द्वारा 2026 के पश्चात कराई जाने वाली जनगणना के उपरांत प्रकाशित आंकड़ों के आधार पर संसदीय सीटों का पुनर्निर्धारण किसी प्राधिकारी द्वारा किया जा सकेगा। संक्षेप में यह कहा जा सकता है कि भारत की कुल जनसंख्या के सापेक्ष संसद में जनप्रतिनिधियों की संख्या में परिवर्तन होना सुनिश्चित है। इसके अलावा महिलाओं के लिए प्रस्तावित 15 परसेंट आरक्षण की व्यवस्था भी भविष्य में लागू की जानी है। इस प्रकार संसद सदस्यों की वर्तमान सदस्यता संख्या 543 से बढ़कर 2026 के पक्ष की जनगणना के प्रकाशित आंकड़ों में प्रदर्शित जनसंख्या के सापेक्ष होगी। आज के लिए बस इतना ही। कृपया आज के पॉडकास्ट से आपने क्या जाना और क्या इस पॉडकास्ट में छूट गया है, कृपया कमेंट बॉक्स में बताने का कष्ट कीजिए।